ये akashvani है। अब आप धर्मेंद्र मणि राजेश से समाचार सुनिए। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता श्री नरेंद्र मोदी ने आज तीसरी बार प्रधानमंत्री पद का संभालते ही किसान सम्मान निधि की सत्तरवीं किस्त जारी की है। ये किस्त नौ करोड़ तीस लाख किसानों को लगभग बीस हजार करोड़ रुपए का लाभ पहुंचाएगी। श्री मोदी ने कहा कि उनकी सरकार का पहला निर्णय किसानों के कल्याण के प्रति उनकी प्रतिबद्धता को दर्शाता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आने वाले दिनों में उनकी सरकार कृषि क्षेत्र और किसान कल्याण के लिए और प्रतिबद्धता से कार्य करेगी। इससे पहले कल श्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत उनके तीसरे कार्यकाल में क्षेत्र की शांति, प्रगति और समृद्धि के लिए काम करना जारी रखेगा। श्री मोदी ने क्षेत्र में लोगों के बीच प्रगाढ़ संबंध और संपर्क बढ़ाने का आह्वान किया। उन्होंने कल रात राष्ट्रपति भवन में शपथ ग्रहण समारोह के बाद भारत के पड़ोसी देशों और हिंद महासागर क्षेत्र के नेताओं से भेंट के दौरान ये बात कही। इस बीच नवगठित केंद्रीय मंत्रिमंडल की पहली बैठक आज शाम को होने की संभावना है। ओडिशा में पहली भाजपा सरकार के शपथ ग्रहण में सिर्फ दो दिन बचे हैं और अब तक मुख्यमंत्री का नाम तय नहीं हुआ है। भाजपा ने विधानसभा में विधायकों के नेता के चुनाव की निगरानी के लिए केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह और भूपेंद्र यादव को केंद्रीय पर्यवेक्षक नियुक्त किया है। वहीं आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू के शपथ ग्रहण समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित कई अन्य प्रमुख व्यक्ति शामिल होंगे। निर्वाचन आयोग ने सात राज्यों की तेरह विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव के कार्यक्रम की घोषणा कर दी है। इनमें से चार विधानसभा क्षेत्र पश्चिम बंगाल में, तीन हिमाचल प्रदेश में, दो उत्तराखंड और एक एक बिहार, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश और पंजाब में हैं। निर्वाचन आयोग ने कहा है कि इन विधानसभा क्षेत्रों में मतदान अगले महीने की 10 तारीख को होगा और मतगणना 13 जुलाई को होगी। जम्मू कश्मीर में उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने रियासी जिले में हुए आतंकवादी हमले को क्षेत्र में अशांति फैलाने के लिए अनुचित प्रयास करार दिया है। इस हमले में 10 तीर्थयात्रियों की मौत हो गई थी और 33 घायल हुए हैं। अस्पताल में घायलों से मिलने के बाद उपराज्यपाल ने कहा कि ऐसे प्रयासों से सख्ती से निपटा जाएगा और आतंकवादियों को बख्शा नहीं जाएगा। श्री सिन्हा ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय मंत्री अमित शाह लगातार स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं। हमलावरों को पकड़ने के लिए इलाके में जांच अभियान चलाया जा रहा है। उपराज्यपाल ने मृतकों के निकट परिजन को 10-10 लाख रुपए और घायलों को 50-50 हजार रुपए की अनुग्रह राशि दिए जाने की घोषणा की।
इस बीच राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण का एक दल आज जम्मू कश्मीर के रियासी जिले में पहुंच गया है। यह दल आतंकी हमले की जांच में स्थानीय पुलिस के साथ समन्वय कर रहा है। सुरक्षा बलों ने हमले के लिए जिम्मेदार आतंकवादियों का पता लगाने के लिए बड़े पैमाने पर घेराबंदी और तलाशी अभियान शुरू किया है। कटरा में शिवखोरी मंदिर से माता वैष्णो देवी मंदिर जा रही बस पर आतंकवादियों ने गोलीबारी की थी। इसमें उत्तर प्रदेश, राजस्थान और दिल्ली से तीर्थयात्री थे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय मंत्री अमित शाह और राजनाथ सिंह ने इस घटना पर दुख व्यक्त किया है। मौसम विभाग ने गोवा, महाराष्ट्र और कर्नाटक के कुछ हिस्सों में आज तेज वर्षा की संभावना व्यक्त की है। विभाग ने इसे देखते हुए रेड अलर्ट जारी किया है। कई राज्यों के मौसम में भी बदलाव दिख सकता है। मौसम विभाग ने अगले तीन से चार दिनों में कर्नाटक, केरल, लक्षद्वीप और आंध्र प्रदेश में हल्की बारिश के साथ बिजली और तेज हवाओं का अनुमान व्यक्त किया है। बिहार, झारखंड, ओडिशा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में अगले चार दिन तक ऐसी ही स्थिति बनी रहने की आशंका है। वहीं दूसरी ओर तेरह जून तक पंजाब, हरियाणा, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, राजस्थान और मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में भीषण गर्मी की स्थिति बनी रहेगी। आईसीसी टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप में कल रात स्कॉटलैंड ने ओमान को सात विकेट से हराया। ओमान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 20 ओवर में सात विकेट पर 150 रन बनाए। जवाब में स्कॉटलैंड ने 13 ओवर में लक्ष्य हासिल कर लिया। एक अन्य मैच में वेस्टइंडीज ने युगांडा को 134 रन से हराया। आज दक्षिण अफ्रीका बांग्लादेश के साथ खेलेगा। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।